हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम HP JBT mathematics का पोर्शन सॉल्व करेंगे। देखिए, आपका ये पोर्शन मैथमेटिक्स का HP police constable के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। मैं आपको एक डिटेल्ड सॉल्यूशन दूंगा और आपको देखिए एग्जाम में ज़रूर इनसे रिलेटेड कॉन्सेप्ट से, कॉमन सेंस से और कुछ डीप कॉन्सेप्ट से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इट्स अप टू यू, आप वीडियो देखना चाहते हैं या नहीं, बिकॉज uh, मैं जितनी भी वीडियोस प्रोवाइड करता हूँ उसमें आपको हमेशा ही डिटेल सॉल्यूशन और एक फिजिकल जो एक अप्रोच होती है डे टू डे लाइफ में वो देखने को मिलती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 91। तो देखिए क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, अनीता के पास एक कमरा है जिसकी लेंथ 9 मीटर है, चौड़ाई सात सात मीटर है। उसको उसमें टाइलें लगानी है और टाइलें इस तरीके से लगानी है कि कोई भी टाइल को कट ना करना पड़े और सारी टाइलें लग जाएं। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम किस स्टेप में कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इसकी अप्रोच क्या होनी चाहिए थी। सबसे पहले आपको टोटल जो क्षेत्रफल था या एरिया था वो कैलकुलेट करना था। फिर आपको ऑप्शंस में जाके क्या करना था, यूनिट कन्वर्जन करना था और आपको जो टाइल्स का एरिया था उसको कैलकुलेट करना था। फिर आपको टोटल एरिया को टाइल के एरिया से भाग करना था, उससे आपकी नंबर ऑफ टाइल्स आ जानी थी। ठीक है, <coughs> सॉरी। फिर जो टाइल्स थी, ठीक है, फिर जो आपने जो ऑप्शन सेलेक्ट किया था आपको फिर क्या करना था फोर्थ स्टेप में, जो भी आपके ये दिए गए थे, जैसे आपके पास कमरे की जो विड्थ थी या आपकी लेंथ थी, उसको आपको टाइल की लेंथ और विड्थ से डिवाइड करना था और जितना भी डिवाइड करके आता उन दोनों को मल्टीप्लाई करके अगर टाइल्स के नंबर्स के इक्वल आता तो आपका ऑप्शन सही होना था। तो देखिए कैसे करते हैं। पहली बात तो आपका टोटल एरिया कितना बनेगा, नौ गुणा सात, सिक्सटी थ्री मीटर स्क्वायर। आप कॉपी पेन निकाल कर आंसर देख सकते हैं, नोट डाउन भी कर सकते हैं। ये आ गया आपका टोटल एरिया, कमरे का एरिया जिसमें आपको टाइल्स लगानी है। अब मान लीजिए, देखिए आंसर इसका मैं आपको बताऊंगा, पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे नहीं होना था और कैसे होना था। तो पहले मान लीजिए मैंने ऑप्शन ए ही ले लिया, थर्टी फाइव एंड थर्टी फाइव। तो अब आप इसको सेंटीमीटर में दिया है, इसे मीटर में कन्वर्ट कर लें, सौ से डिवाइड कर दें तो कैसे होगा, थर्टी फाइव इंटू थर्टी फाइव मतलब point three five into point three five. तो ये आपके पास टाइल का एरिया है। तो ये टोटल कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा आपके पास दशमलव एक दो पाँच। तो दूसरा स्टेप भी हो गया आपका, आपका टाइल का एरिया भी आ गया। अब आपको टाइल के टाइल के एरिया से टोटल एरिया को आपको डिवाइड करना है, मतलब 63 को आपको दशमलव एक दो पाँच से डिवाइड करना था, तो ये आपके पास आ जाना था 514 या 515 इसके इक्वल। तो इतनी टाइल्स आपको इस कमरे में लगानी थी अगर आप इन टाइल्स को लगाते हैं।
ठीक है, तो अभी देखते हैं इतनी टाइल्स लगनी चाहिए। अब आपने क्या करना था, जो आपकी टाइल का आपकी जो लेंथ और विड्थ थी उससे आपको इस कमरे की लेंथ और विड्थ को डिवाइड करना था, और जो डिवाइड करके आना था वो आपके टाइल्स के सम के बराबर होना चाहिए था। ठीक है, तो आप डिवाइड करते हैं, आपने 9 को 35 से डिवाइड किया और तो ये कितना आता है, जब आपने 9 को 35 से डिवाइड किया तो ये आपके पास आता है, सॉरी 9 को जब आपने दशमलव तीन पाँच से डिवाइड किया तो आपके पास आएगा ये 25.71, मतलब हम इसे एक तरीके से अभी 21 ही ले लेते हैं या 26 ले लेते हैं, 26 ले लेते हैं, तो आप याद रखिएगा। और जब आपने डिवाइड किया 7 मीटर को दशमलव तीन पाँच से तो ये कितना आया, ये आता आपके पास आता है 20। ठीक है, तो जब आपने 20 एंड 26 को मल्टीप्लाई किया तो ये आपके पास आता है 520। बट जो हमने अभी टाइल्स कैलकुलेट करी थी वो थी आपके पास 514 या 515। ठीक है, तो 514 515, तो देखिए इसमें डिफरेंस आ रहा है 6 टाइल्स का, तो ये आपकी नहीं हो सकती है, तो आपका जो ऑप्शन ए वो गलत है। अब हम चलते हैं जो आपका राइट ऑप्शन होगा वो है आपका ऑप्शन डी 35 इंटू 45। अब देखते हैं कैसे। आपको पता है एरिया तो आपके पास 63 मीटर स्क्वायर है कमरे का, तो आपने 0.35 इंटू 0.45 को मल्टीप्लाई किया तो आपके पास कितना आता है, जब आपने इसे मल्टीप्लाई किया तो ये आपके पास आता है दशमलव एक पाँच सात पाँच। अब आपको 63 को इससे डिवाइड करना था, तो जब आपने इसे डिवाइड किया तो ये आया आपके पास 400, मतलब 400 टाइल उस कमरे में लगेंगी। फिर उसके बाद आपको विड्थ से विड्थ को और लेंथ को लेंथ से डिवाइड करना था, मतलब 9 को आपको दशमलव तीन पाँच से और 7 को आपको दशमलव चार पाँच से भाग करना था। जब आपने 9 को दशमलव तीन पाँच से भाग दिया तो ये आपके पास आया 25.71, और जब आपने 7 को दशमलव चार पाँच से भाग दिया तो ये आपके पास आया 15.55। तो जब आपने 25.71 को मल्टीप्लाई किया 15.55 से तो ये कितना आता है, ये आता है आपका 400। ठीक है, तो इससे ये पता चलता है कि आपकी कंडीशन भी सेटिस्फाइड होती है और आपको टाइल्स तोड़नी नहीं पड़ेगी क्योंकि टाइल्स आपकी पूरी पूरी है। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन डी राइट आंसर होना था। होपफुली आपको ये समझ आया हो।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा का हमारा question number 92, if 76 is divided into ratios of 7 ratio 5 ratio 3 ratio 4 then the smallest part will be. आपको बताना है छिहत्तर को आपको इन टुकड़ों में बांटना है तो सबसे छोटा भाग क्या होगा। पहली बात तो आप इन्हें टोटल कर दीजिए, सात और पाँच बारह और तीन पंद्रह और चार उन्नीस, ठीक है। सबसे छोटा भाग क्या है इसमें, सबसे छोटा भाग है इसमें तीन, तो छिहत्तर गुणा छोटा भाग कौन सा तीन, और टोटल जो है इसका सात और पाँच बारह और तीन सत्रह, बारह और तीन पंद्रह चार उन्नीस, ठीक है। तो उन्नीस को जब आप छिहत्तर से भाग करेंगे तो आता है चार, और चार गुणा तीन कितना है बारह, तो आपका आंसर जो होगा ऑप्शन ए बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, radius of sphere is two D by three then its volume is. देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको गोले का आयतन बताना है, उसकी त्रिज्या आपको टू डी बाई थ्री दी है। कई बार देखिए इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है इन फॉर्मूलाज पे कि आपको वॉल्यूम दिया है या सरफेस एरिया दिया है, तो आपको सारे फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। तो अगर आप स्फीयर या गोले का वॉल्यूम की बात करें तो वो होता है आपका four by three pi R cube, और आर यहाँ पर आपको कितना दिया है टू डी बाई थ्री। तो आप इसे कैसे करेंगे, फोर बाई थ्री तो आपका ऐसे ही रहेगा, multiply by pi into R की वैल्यू कितनी है आपके पास टू डी बाई थ्री, ठीक है, टू डी बाई थ्री इसका क्यूब, ठीक है। तो ये आएगा, मैं थोड़ा ऊपर सॉल्व करता हूँ इसे, four four by three pi और ये आपका two D by three cube. तो जब इसे हम ओपन करेंगे तो फोर बाई थ्री पाई, तो देखिए जब दो का क्यूब करेंगे आप, टू का क्यूब करेंगे तो ये आएगा आपका आठ और डी का क्यूब ऐसे ही, और जब आप तीन का भी क्यूब करेंगे, तीन तीन नौ तिया सत्ताईस, तो ये कितना बन जाता है आठ चौका बत्तीस और सत्ताईस तिया इक्यासी, तो मतलब बत्तीस बटे इक्यासी पाई डी क्यूब। तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the sum of two number is fifteen, if sum of their reciprocal is three by ten then the numbers are. देखिए दो संख्याओं का योग है, उनके व्युत्क्रमों का योगफल भी आपको तीन बाय दस दिया है, तो आपको दो संख्याएं ज्ञात करनी है। तो देखिए पहला तो आप ऑप्शन से ही कर सकते हैं। देखिए इसमें सबसे पहली बात यह कि सभी का जो टोटल है वो कितना दिया गया है पंद्रह। तो अब आपको चारों ऑप्शंस ट्राई करने पड़ेंगे, बट आपको उसकी ज़रूरत ही नहीं है। आपको उन्होंने कहा है कि आपको उनके रेसिप्रोकल का मतलब होता है आपको उल्टा करना है, दो संख्या आपके पास दी है। तो अगर आप इनमें से देखें, मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने माना कि ऑप्शन ए सही होना चाहिए, तो देखिए टोटल एक कंडीशन तो सेटिस्फाई होती है कि आपकी दो संख्याओं का योग पंद्रह है, चलो ठीक है। तो रेसिप्रोकल मतलब उल्टा कर दीजिए, एक बटा तीन और एक बटा बारह। अब आपको पता है जब इसका एलसीएम ही कितना आएगा आपका, एलसीएम आएगा इसका बारह, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन है वो तो उसमें तो टेन दिया है, थ्री बाई टेन आना चाहिए। तो अब हम जो राइट आंसर देखते हैं वो है आपका ऑप्शन सी फाइव बाई टेन। कैसे? One by five plus one by ten. तो देखिए पाँच और दस का एलसीएम कितना आता है, दस। तो आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी फाइव बाई टेन। और अगर आप देखें भी एक बटा पाँच और एक बटा दस, एलसीएम आ गया आपका दस, ठीक है। दस को पाँच से डिवाइड किया दो, प्लस दस को एक दस से डिवाइड किया एक, तो तीन बटा दस, तो आपका आंसर आ गया ऑप्शन सी फाइव बाई टेन। तो देखिए कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें आपको सिर्फ ऑप्शन से ही करना होता है, आपको ज़्यादा दिमाग ही नहीं लगाना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the least multiple of 19 which when divided by 8 12 1 15 leaves remainder 2 in each cases. आपको बताना है उन्नीस का सबसे छोटा गुणज, जब आप उसे आठ बारह या पंद्रह से भाग दें तो आपके पास, आपके पास शेषफल दो बचे। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी सेवन ट्वेंटी टू। आप भाग करके भी देख सकते हैं, ये जब आप इन नंबर से भाग करेंगे तो आपके पास जो है वो दो शेषफल बचेगा। आप इसे एलसीएम से भी कर सकते हैं, बट ये इजी नंबर था तो आप सिंपली भाग करके भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका, आपके पास वैल्यू दी गई है ए और बी की, और आपके पास एक इक्वेशन दी गई है, आपको बताना है। तो इस इक्वेशन में अगर आप ए और बी की वैल्यू पुट करते हैं तो क्या रिजल्ट आता है। तो अगर आप इसे ध्यान से देखें, twenty five square, four, sixteen square, sixteen B square, तो ये अगर आप इसे क्लोज करें, ठीक है, ये किसकी इक्वेशन बनेगी, ये बनेगी फाइव ए प्लस फोर बी की इक्वेशन बनती है, ठीक है। देखिए क्योंकि जब आप इसे ओपन करेंगे, ए का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर यहाँ पर आ गया, प्लस बी का स्क्वायर सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर बी, तो ये बनेगा sixteen B square plus two A B, two into five, पाँच दस गुणा चार चालीस, तो चालीस ए बी। तो आपको पता चल गया कि ये जो इक्वेशन है ये है आपका फाइव ए प्लस फोर बी का रूप ही है जो इन्होंने एक्सपेंड किया है। तो अगर आप इसमें वैल्यू पुट कर दें, ए की जगह आपको कितना पुट करना है, ट्वेंटी थ्री माइनस ही होगा क्योंकि फोर इंटू बी जो है आपका नेगेटिव में है, तो ये आपके पास आ जाएगा स्क्वायर। तो जब आप इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास कितना आएगा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दो दस और एक ग्यारह माइनस एक सौ सोलह, ठीक है। तो ये आपके पास बचेगा वन, तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए वन, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर आपको पता है वन ही होता है। नेक्स्ट है आपका, if the perimeter of a rhombus is four A and the length of diagonal are x and y then its area is. देखिए आपको सीधा क्वेश्चन पूछा गया है, रोम्बस का जो एरिया होता है वो क्या होता है, वो होता है आपका इसके जो डायगोनल्स होते हैं, ठीक है, उनकी लेंथ डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होना था option D one by two X Y, ये पहले भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if the area of an equilateral triangle is eighteen eighty one root three centimetre square then the height is. समबाहु त्रिभुज का आपको क्षेत्रफल दिया गया है, आपको इसकी ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो सकता है। तो आपको पता है, अगर हम बात करते हैं एक एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, मतलब कि समबाहु त्रिभुज का एरिया कितना होता है, वो होता है आपका अंडर रूट तीन। मैं यहाँ पर एस इसकी एक साइड ले रहा हूँ डिवाइडेड बाय फोर, आप ए बी सी जो भी लेना चाहें, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है। और आपको क्षेत्रफल कितना दिया गया है, क्षेत्रफल दिया गया है एट्टी वन रूट थ्री। तो इस रूट थ्री से आपका रूट थ्री कैंसिल हो गया, तो आपका यहाँ से एस कितना आ जाएगा एट्टी वन इंटू फोर, मतलब कि अच्छा सॉरी यहाँ पे स्क्वायर भी होता है थ्री ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो यहाँ से आपका एस आ जाएगा अंडर रूट थ्री ट्वेंटी फोर, तो एस इक्वल आ जाएगा आपका एटीन, ठीक है। फॉर्मूला क्या था, under root three divided four into S square, S आपकी इसमें साइड होती है समबाहु त्रिभुज की, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी एक साइड आ चुकी है जो है आपकी अठारह सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है। तो आपको इसकी ऊंचाई भी ज्ञात करनी है। तो अगर आप इसकी ऊंचाई ज्ञात करना चाहते हैं तो ऊंचाई आपकी कैसी ज्ञात होगी, तो जो आपकी हाइट होती है वो होगी आपकी बेस इंटू सॉरी जो आपकी हाइट होगी वो बी एच बाई टू, जो एरिया वहाँ से आपका टोटल एरिया के बराबर होगा। आपका एक हीरोइंस फॉर्मूला होता है, ये उसी का रिजल्ट है जहाँ पर ये बी एच बाई टू आया है। तो आपके पास जो एक साइड दी है जिसे हम कह सकते हैं विड्थ दी है, तो वो है आपकी अट्ठारह, और आपको हाइट फाइंड आउट करनी है डिवाइड बाय टू, और टोटल एरिया आपके पास दिया गया है एट्टी वन अंडर थ्री। तो यहाँ से डिवाइड हो जाएगा ये नाइन पे, तो नाइन एच बराबर है एट्टी वन अंडर थ्री। तो जब यहाँ से एच की वैल्यू क्या आ जाएगी eighty one under root three divide by nine, तो नौ से इक्यासी गया, ठीक है, तो ये नाइन पे जाएगा, तो आपके पास जो आंसर आएगा नाइन अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर। तो आपका जो राइट आंसर ऑप्शन है nine nine root three centimetre, option A आपका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टू बाई एट का आपको एडिटिव इनवर्स यानी कि योज्य प्रतिलोम बताना है। एडिटिव इनवर्स या योज्य प्रतिलोम क्या होता है? आपको इस नंबर में ऐसा नंबर जोड़ना है ताकि जब आप इसका टोटल करें, सम करें या योगफल करें तो वो ज़ीरो के बराबर होता है। तो आप क्या जोड़ सकते थे, टू बाई एट में अगर आप माइनस टू बाई एट को जोड़ते तो कितना आता, ज़ीरो। तो यहाँ से जो आपका राइट आंसर होना था option C minus two by eight.
आपको दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन की डायगोनल आपको दिया गया स्क्वायर के और उनकी लेंथ कितनी है टेन सेंटीमीटर। आपको एरिया बताना है डायग आपका स्क्वायर का कि, तो देखिए जो फॉर्मूला होता है इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है डायगोनल की स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। तो डायगोनल कितना दिया गया टेन, टेन का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू, तो टेन का स्क्वायर हंड्रेड डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ गया आपके पास पचास। तो आपका जो राइट आंसर होगा option B fifty centimetre square. Next question का देखिए मुझे भी नहीं पता तो अभी के लिए स्किप कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, आपको रेक्टेंगल की साइड दी गई है, यानी कि आयत की दो साइड्स दी हैं, आपको पैरामीटर पता करना है। तो पैरामीटर क्या होता है रेक्टेंगल का, वो होता है आपका टू गुणा इसकी दोनों साइड का योगफल। तो देखिए कैसे होगा, टू गुणा आपके पास साइड दी गई हैं तो three x square minus two y square plus x square plus three x y, तो टू इंटू, ठीक है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर जोड़ दी तो four x square minus two y square plus three x y. तो जब आप इसे गुना करेंगे eight x square minus four y square plus six x y, तो आपका जो राइट आंसर होना था वो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है आपका the difference between the place value of five in number and the face value of seven in this number is. तो देखिए इसमें आपको टू नाइन फाइव जीरो थ्री में पाँच का स्थानीय मान बताना था, ये कितना होना था इकाई दहाई सैकड़ा, ठीक है, तो ये बनना था आपका फाइव हंड्रेड और आपको इसमें प्लेस वैल्यू बतानी थी तीन सौ बीस इकहत्तर में सात की, ठीक है, तो प्लेस वैल्यू आनी थी आपकी सात, सॉरी फेस वैल्यू। तो जब आप ये आपका फाइव हंड्रेड और आपकी जो फेस वैल्यू थी आपको उसका डिफरेंस बताना था, ये बनना था आपके पास फोर नाइन्टी थ्री। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी फोर नाइन्टी थ्री। नेक्स्ट है आपका, आपसे पूछा गया कि आपके पास एक समकोण त्रिभुज है, आपके आ, एक एंगल 90 डिग्री का होता है, आपको पता ही है, तो आपको बताना है कि जो न्यून कोण है जिनका सम जो है वो 90 डिग्री से कम है वो कितना होगा। देखिए राइट एंगल ट्रायंगल आपकी ये होती है, ठीक है, इसका ये एंगल 90 डिग्री होता है, तो आपकी ये कौन से कितने कितने डिग्री के एंगल होते हैं, टोटल एंगल का जो सम होता है वो कितना होता है 180 डिग्री, ठीक है, तो ये आपका 90 डिग्री तो यही हो गया, तो ये आपका 45 का होगा, ये भी 45 का होगा, क्योंकि अगर आप 90 प्लस मान लीजिए आपको नहीं लग रहा पता एक्स इंटू एक्स करें, ठीक है, एक्स प्लस एक्स करें तो ये आपका टू एक्स बन जाएगा, और 180 में से जब आप अब आप <coughs> जब आप 90 को घटाएंगे तो आपके पास 90 आएगा, और जब आप उसे 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 45 आएगा। या फिर आप दो पूछे गए तो 45 इंटू टू कर लें 90, और एक आपको पता ही 90 प्लस 90, ठीक है, तो ये आपके हो जाएगा ऑप्शन बी 45 degree answer. Next question है आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the sum of two positive number is 63, if one number is x and it's double the other then the equation is. मतलब आपको पूछा गया है कि दो धनात्मक संख्या है, उनका योगफल 63 है, एक संख्या x दूसरी संख्या की दो गुनी है, तो उसका आपको इक्वेशन बतानी है। तो देखते हैं कैसे। देखिए अगर आपकी फर्स्ट इक्वेशन मान ली, मैंने एक अननोन ले लिया x, ठीक है, तो मैं इसने कहा है कि ये आपकी दूसरी संख्या के दो गुना है, तो आपकी जो दूसरी संख्या है वो इसकी आधी है, ये हो सकता है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि x plus x by two कितना होना चाहिए, 63 के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ से हम x बाई टू निकाल लेते हैं, तो x बाई टू कितना आएगा, 63, ठीक है, माइनस एक्स, क्योंकि आपने देखा होगा कि यहाँ पर x माइनस सिक्सटी थ्री या सिक्सटी थ्री माइनस एक्स, तो हमने इक्वेशन इसी तरीके से बना दी। अब आप इसको उल्टा कर लीजिए, ठीक है, तो x बाई टू कितना बनेगा, टू बाई एक्स और one by sixty three minus x. तो यहाँ से जब आपका ये मल्टीप्लाई होगा ऐसे, तो ये बन सकता है आपका x divided by sixty three minus x. तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है आपका cube has volume 125 centimetre cube, area of its one faces. आपको क्यूब का वॉल्यूम दिया है, तो क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, क्यूब की अगर मैं साइड मान लेता हूँ ए, ठीक है, तो ए क्यूब होता है इसका वॉल्यूम कितना दिया है 125। तो जब आप ये क्यूब रूट हटाएंगे तो ये ए की वैल्यू कितनी आएगी 125, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपके पास 5, मतलब आपके पास आ गई साइड ए 5। तो जो क्यूब का एरिया होता है वो कितना होता है, ए स्क्वायर, तो मतलब 5 का स्क्वायर कितना आ जाएगा 25 सेंटीमीटर स्क्वायर। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the sum of all the positive factor of 84 which are multiple of 7 is. आपको बताना है चौरासी के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योग जो 7 के गुणज है। क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है, 84 के फैक्टर्स बताने हैं, मतलब जिससे 84 भाग हो सकता है, एक से भाग हो सकता है 84 ही आएगा, दो से करेंगे तो कितना आएगा, तब आएगा आपके पास आपका फोर्टी, सॉरी फोर्टी टू, ठीक है, तीन, तीन से करेंगे तो आपका 3 पे भी चला जाता है, ये आपका तीन दूनी छः और आपका 28 पे चला जाएगा, ठीक है, इस तरीके से आपका ये 4 पे भी चला जाएगा। तो इस तरीके से आपको सारे फैक्टर्स बताने थे, पर क्वेश्चन ये पूछा गया कि जो 7 की गुणज, मतलब कि ऐसे फैक्टर्स बताने थे जो आपके 7 के गुणज, गुणज का मतलब कि जो 7 के पहाड़े में आते हो, एक तो पहला आपका 7 ही होगा, ठीक है, तो बारह सत्ते चौरासी, फिर 14 पे जाता है, ठीक है, चौदह ठीक है चौरासी, फिर 21 पे जाता है आपका, 21 को जब आप करेंगे तो 4 पे जाए, इक्कीस चौके चौरासी, फिर जाता है आपका 42 पे, ठीक है, तो आपका कितना चला जाता है ये बयालीस, ठीक है। तो सात आपका चौदह, इक्कीस और ये बयालीस हो गया, ठीक है। तो जब आप इनका टोटल करेंगे और आपका ये अट्ठाईस पे भी जाता है, ठीक है। और ये सारे जो नंबर हैं सात के पहाड़े में भी आते हैं, सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस और सात छः के बयालीस। तो जब आप इनका टोटल करते हैं तो कितना आता है आपके पास, टोटल आता है एक सौ बारह। होपफुली आप क्वेश्चन को समझे होंगे। क्वेश्चन ये था कि आपको चौरासी के फैक्टर बनाने थे और ऐसे फैक्टर बताने थे जो जिनके साथ जो सात के पहाड़े में भी आते हैं और उनका आपको टोटल बताना था। तो मैंने कहा सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस और बयालीस। अब आप कह रहे होंगे पैंतीस, देखिए पैंतीस से चौरासी भाग नहीं होता है, ये इसका फैक्टर नहीं है। तो जब आपने इन्हें को जोड़ना, सात और चौदह इक्कीस, इक्कीस और इक्कीस कितने होते हैं बयालीस, बयालीस और बयालीस कितने होते हैं चौरासी, चौरासी और अट्ठाईस को जोड़ेंगे तो कितना आता है एक सौ बारह। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका the smallest common multiple of and the largest common factor, मतलब आपको एक एलसीएम दिया है, एक आपको एचसीएफ, उनका आपको डिवीजन बताना है कितना आएगा, ठीक है। तो 200 400 के बीच में आपको एलसीएम बताना है, ठीक है। जब आप 30 और 45 और 60 का जो है एलसीएम लेंगे, ठीक है, तो वो कितना होगा, वो होगा आपका 180, ठीक है, 180 आपका एलसीएम होगा। बट इन्होंने क्या कहा है, जब आपने एलसीएम लिया कि जो वो है आपके 200 400 के बीच में होना चाहिए मिनिमम, ठीक है। बात एलसीएम की कर रहे हैं, तो अगर हम इसे 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपके पास नंबर जो है 360 वो किसके बीच में आ जाता है, वो आपका 200 और 400 के बीच में आ जाता है। देखिए इन्होंने स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल की बात करी, यानी कि एलसीएम पर जो मेरा एलसीएम <coughs> हम सॉरी एलसीएम आया वो आया 180, जो 200 और 400 के बीच में नहीं है। तो मैंने सबसे न्यूनतम नंबर जो मल्टीप्लाई करा जो 200 400 के बीच में मेरे नंबर को ले आए, वो किया मैंने 2, तो आपके पास आ गया अभी 360। और आपको एचसीएफ बताना है 15, 24 और 45 का, ठीक है। तो इसका एलसीएम एचसीएफ कितना आएगा, इसका एचसीएफ जो आएगा वो 3 से, देखिए 3 से ये 15 कंप्लीट डिवाइड होता है, 24 भी और 45 भी, तो आपका एचसीएफ कितना आया 15, 24 और 45 का एचसीएफ कितना है 3। तो जब मैंने 360 को 3 से डिवाइड किया तो कितना आया आपके पास 120। क्वेश्चन आपसे यही पूछा गया था। क्वेश्चन आपको ये बताना था कि जब आप एलसीएम को आपको डिवाइड करना था एचसीएफ से, ठीक है, तो एलसीएम आ गया था मेरे पास 360 और आपके पास जो एचसीएफ आया था वो 3। अब जो हमारे पास एलसीएम जो स्टार्टिंग में आया था वो था आपके पास वन एटी। मैंने टू से मल्टीप्लाई इसलिए किया क्योंकि वो जो नंबर उन्होंने कहा था मुझे दो सौ और चार सौ के बीच में होना चाहिए, ठीक है, सबसे छोटा सार्वगुणज, इसीलिए मैंने दो से मल्टीप्लाई किया। तो आप होपफुली इस क्वेश्चन को समझे होंगे। ऑप्शन सी आपका जो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया है, बट थोड़ा ट्रिकी भी हो सकता है। इन्होंने कहा कि दस हज़ार, मान लीजिए आपके दस हज़ार हैं, सैकड़ा हज़ार, दस हज़ार, दस सौ, मतलब दस को आपको सौ से गुणा करना है, तो सौ के दस नोट कितने हुए, हज़ार, एक दो तीन, और टेन टेंस मतलब दस दस के नोट दस कितने हुए, सौ, तो zero zero one one one, तो कितना बना आपका ये, आपका बना ऑप्शन सी ग्यारह हज़ार एक सौ, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि आपकी एक ट्रेन है, वो हैदराबाद से शुक्रवार को तेरह बजकर पंद्रह मिनट पर चली और शनिवार को बेंगलोर में वो सात बजकर तीस मिनट पर पहुंची, तो यात्रा में आपको कितना समय लगा? तो देखिए तेरह बज के पंद्रह मिनट का मतलब है कि वो आपकी सवा एक बजे दिन में चली, ठीक है। तो हम मान लेते हैं अभी, तो यहाँ से जब तेरह से आपके तेरह बज के पंद्रह मिनट से और रात के जो बारह बजेंगे उसके बीच में कितना टाइम है, उसके बीच में जो आपका टाइम है वो है आपका दस घंटे और पंद्रह मिनट, सॉरी फोर्टी फाइव मिनट, ठीक है। तो ये आप आपका दस घंटे पैंतालीस मिनट। अब आपके बज चुके हैं बारह, और सुबह ट्रेन कितने बजे है पहुंची है, वो बजी पहुंची आपके सात घंटे और थर्टी मिनट्स में। तो देखिए फोर्टी फाइव और ये थर्टी, अब आपका एक घंटा बन चुका है यहाँ पे फोर्टी फाइव और थर्टी, सेवेंटी फाइव मिनट्स होते हैं, मतलब कि एक घंटा और पंद्रह मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लास्ट में आएगा वो आएगा आपका पंद्रह और दस और सात एक सत्रह और एक अट्ठारह, तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अठारह घंटे पंद्रह मिनट में। देखिए इसमें कुछ नहीं था, आपको इनको टोटल देखिए अगर आपने इन्हें इक्वल करना था, ठीक है, एक तो आपको चौबीस बजाने थे यहाँ पर, यानी कि बारह बजाने थे रात के, और फिर आपको इस टोटल इसको ऐड कर देना था, तो आपका इजी क्वेश्चन था, आप सभी को ही आता होगा। नेक्स्ट है आपका which one of the are terminating decimal. पिछले क्वेश्चन में आपका जो फॉरेस्ट गार्ड का क्वेश्चन था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी। देखिए कैसे, सत्रह को अगर आप देखें टू इंटू टू का cube into five raise to zero, तो something raise to zero is one, तो अगर आप सत्रह को आठ से भाग देंगे तो ये पूरा पूरा भाग हो जाता है, तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी नेक्स्ट है आपका for some integer if every odd integer is the form of, मतलब आपको ऐसा बताना है अगर आपके पास एक पूर्णांक दिया गया है क्यू है, तो आपको इनमें से ऐसा ऑप्शन सिलेक्ट करना है जब भी आप कोई भी वैल्यू पुट करें तो आपका जो आंसर है वो हमेशा ही ऑड नंबर आए। तो अब देखते हैं कैसे। क्यू अगर मैं यहाँ पर दो डाल दूँ या चार डाल दूँ तब तो ये आपका इवन नंबर आता है। मान लीजिए क्यू प्लस वन, मैंने क्यू की जगह कितना भर दिया तीन, तीन प्लस एक कितना है चार, तो ये भी आपका गलत है, ये दोनों गलत। टू क्यू मतलब अगर मैं टू की जगह टू डाल दूँ, दो दूनी चार, ये भी आपका गलत है। अब मैं देखता हूँ इसको टू क्यू प्लस वन को, मान लीजिए मैंने <coughs> हम सॉरी वन पुट किया क्यू की जगह, तो कितना आ गया two into one one plus two into one two plus one equal to three, तो अब ये आपका सही बैठ रहा है। मैंने मान लीजिए पाँच डाला, two into five plus one equal to eleven, तो मतलब जो भी है वो सारा आपके <coughs> सॉरी ऑड नंबर में आ रहा है, तो आपका जो राइट आंसर होगा option D two Q plus one. आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, आपके टेंथ स्टैंडर्ड से लिया गया है, आपका जो स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स बुक है, सिक्सटी फाइव और वन सेवनटीन का आपको एलसीएम बताना है, ठीक है। तो आपको एम एच सी एफ दिया गया है, तो आपको एम की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो आप कैसे निकाल सकते हैं, सिंपली आप इसे भाग कर दीजिए, ठीक है। तो एक पे जाएगा तो ये बचेगा आपके पास सात में से पाँच गए दो और ग्यारह में से छः गए पाँच, तो आप इसे डिवाइड करेंगे सिक्सटी फाइव को बावन से, तो एक इस पे जाएगा ये, तो अब यहाँ से बचता है आपका थर्टीन, और जब आप थर्टीन को बावन से भाग देंगे तो कितना आता है चार, तो आपका जो एच सी एफ कितना आया, एच सी एफ आता है आपका थर्टीन, ठीक है। तो तेरह आपका जो है वो एच सी एफ आ चुका है। तो आप क्या करेंगे, sixty five M minus one seventeen equal to thirteen कर देंगे, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव एम ये थर्टीन पर जाके प्लस हो जाएगा, कितना बनेगा ये, ये बनेगा आपके पास एक सौ तीस। तो एम की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से, एक सौ तीस बटे पैंसठ, तो ये दो पे जाएगा, तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी टू वन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको नंबर दिए गए हैं, आपको उससे छोटी और बड़ी संख्या का अंतर बताना था। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जो सबसे बड़ी संख्या बनेगी, तो बड़ी संख्या आपकी इन नंबर से क्या बन सकती है, nine eight six five zero, ठीक है। तो ये बन गई आपकी अट्ठानवे हज़ार छः सौ पचास। और सबसे छोटी संख्या क्या बन सकती है, आप सबसे पहले ज़ीरो ले लीजिए, ज़ीरो और फाइव
और आपका बन सकता है सिक्स एट नाइन, ठीक है। तो सबसे छोटी संख्या आपकी बन गई ज़ीरो फाइव सिक्स एट नाइन। तो इसका जब आप माइनस करेंगे, इसका जो आप डिफरेंस निकालेंगे तो कितना आएगा, डिफरेंस आएगा आपके पास ऑप्शन सी ninety two nine six one, यानी कि बानवे हज़ार नौ सौ इकसठ। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास, आपके पास ऐसा कहा गया आपके पास कंटिन्यूस नंबर है और उनकी औसत एक सौ दो है, आपको बी और डी का गुणनफल बताना है। तो देखिए आप, ये आपका कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन था, आप कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने कहा कि अब मेरे को पता औसत एक सौ दो है और नंबर भी आपकी कॉन्टीन्यूस है, ठीक है, तो आपको ऐसे नंबर ढूंढने जो आपके इसके आसपास ही मिलते हो। तो अगर मैं बात कर देता हूँ सौ की, सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन और आपका एक सौ चार। सौ भूल जाइए आप, ठीक है, एक और दो कितने हुए, एक दो तीन और चार का डिवाइडेड बाय फाइव, तो एक और दो तीन और तीन छः और चार दस, तो आंसर आ गया आपके पास दो, मतलब आपके पास लास्ट में टू आ रहा है। तो मतलब आपके जो आपने नंबर लिए वो आपके बिल्कुल फिट है, ठीक है। और अगर आप इसका ऐसे भी अगर आप इनको टोटल करें एक सौ, एक सौ एक, दो, तीन, चार को, ठीक है, तो आपके पास इनकी एवरेज कितनी आती है, एक सौ दो, ठीक है। तो आपका जो इन्होंने पूछा कि बी एंड डी, ठीक है, तो आपका नंबर ये थे सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ चार, तो ये आपके A B C D and E. तो आपका जो बी है, बी है आपका एक सौ एक और डी है आपके पास एक सौ तीन। तो आप कुछ नहीं करना था, एक और तीन की मल्टीप्लिकेशन तो तीन ही आनी थी। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी one zero four zero three. आप करके भी देख सकते हैं अगर आपको डाउट है, बट नहीं होगा क्योंकि आपको पता लास्ट में थ्री ही आ रहा है। तो देखिए बहुत इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if the total age of A and B is twelve years more than the total age of B and C and C is the younger than A by how many years. तो आपको बताना है यदि ए तथा बी की कुल आयु बी तथा सी की कुल आयु से बारह वर्ष ज़्यादा है तो सी ए तो सी ए से कितना छोटा है। तो ए तथा बी की आयु कुल आयु, तो दोनों का टोटल बी तथा सी की आयु से कितने ज़्यादा है, बारह। किसकी आयु से, कुल आयु लिखा है ना, तो बी प्लस सी भी लिख देंगे हम। तो अगर मेरे को किसकी पता करनी है, मेरे को पता करना है सी कितना छोटा है ए से। तो मैंने क्या किया, अपने ए भाई को इधर ले आए, ए सी को ए माइनस सी, ठीक है, और बारह प्लस बी, और ये बी पर चला गया तो बी माइनस बी कैंसिल हो गया। तो देखिए अब इक्वेशन बन गई ना, ए ठीक है या सी कितना छोटा है ए से, वो है छोटा बारह साल, ठीक है। तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन था। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी ट्वेल्व ईयर्स।
नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका two kilometre five metre is equal to, ठीक है, तो 2000 किलोमीटर में आपने अगर 5 किलोमीटर जोड़े तो कितने हुए 2005, थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका two point zero zero five kilometre. Option C आपका राइट आंसर होगा। मे बी कुछ क्वेश्चन, कुछ लोगों का ये आंसर गलत हुआ हो because of miscalculation. Next question है आपका कि आपको एलसीएम लेना है 3 नंबर का, ten square, eleven square and twelve square का, और बताना है वो नंबर कौन सा है जिसका ये एलसीएम बनेगा। तो देखिए कैसे कर सकते हैं हम। आप टेन स्क्वायर को भूल जाइए क्योंकि जीरो जीरो है तो ये तो सभी कोई भाग कर देगा, तो कोई इशू नहीं है। इशू है आपका अभी फ़िलहाल, अभी हम देखते हैं 121, ठीक है, और 144। पहले इसके फैक्टर करते हैं तो इसका तो फैक्टर यही बनेगा 121 ही इसका फैक्टर बनेगा। और अगर हम बात करते हैं 144 की, तो 144 को हम कैसे लिखते हैं, टू इंटू सेवेंटी टू, और इसे हम कैसे लिख सकते हैं, two into two into six का स्क्वायर, यानी कि छः जगह छत्तीस दूना बहत्तर दूना एक सौ चवालीस। अब 100 की बात करते हैं तो 100 को हम कैसे लिख सकते हैं, 100 को हम लिख सकते हैं two square into five square. देखिए ये एलसीएम को एक नंबर्स के थ्रू निकालने की टेक्निक है, अदरवाइज समटाइम बहुत लंबा हो जाता है। तो यहाँ से देखिए मैं क्या क्या ले लूँगा, एक तो मैं ले लूँगा 2 का स्क्वायर, ठीक है, एक मैं 5 का स्क्वायर ले लूँगा, एक 6 का स्क्वायर ले लूँगा, और जो एक अलग नंबर है आपका 121। तो देखिए 2 का स्क्वायर इंटू 5 का square into one twenty one into six का स्क्वायर। तो अगर आप देखें दो दून चार, ठीक है, पच-, पंच पच्चीस, तो ये तो आपका बन जाता है 100, ठीक है, और ये आपका बन जाता है 36, और ये बन जाता है आपका 121, ठीक है। तो जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो देखिए ये तो आपका कि इसे मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये आ जाएगा आपका 121 100, ठीक है। और 121 को अगर आप 36 से मल्टीप्लाई करें, 100 भूल जाइए, लास्ट की आपको पता ही 0 0 ही आएंगे, इसे भूल जाए, तो छः कम छः, बारह छः के बहत्तर, ठीक है, और तीन एक तीन, बारह तीन छत्तीस, तो कितना आएगा छः, तीन और दो पाँच, सात और छः, छः और सात और छः तेरह, और ये 4, ठीक है। तो आपके पास आ गया 4356। तो आपका जो राइट आंसर होगा option A 4356 0 0। Next है आपका the population of a town increases by 5% every year. If the present population is uh, 9261 then the population 3 years ago. आपको पूछा जा रहा है कि एक बस्ती है या नगर है, वहाँ की जो जनसंख्या है पर ईयर 5% बढ़ जाती है। आज उसकी जो जनसंख्या है वो 9261 हो चुकी है, यानी कि बानवे से इकसठ हो चुकी है। तो 3 साल पहले उसकी कितनी थी, तो आपको कुछ नहीं करना था। आज कितनी है, नाइन टू सिक्स वन, ठीक है। हम उसे मान लेते हैं कि वो उस टाइम एक्स रही होगी कभी, ठीक है। तो उसमें कितना इंक्रीमेंट हुआ, इसमें फाइव परसेंट का होता था, मतलब एक सौ पाँच बटे सौ, ठीक है। और तीन बार हुआ है तो एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बाई हंड्रेड, ठीक है। तो जब आप इसे काटेंगे तो ये इक्कीस बटा बीस बन जाएगा, इक्कीस पंजे एक सौ पाँच और ये बीस पंजे सौ। तो आपके पास जो इक्वेशन बनेगी नाइन टू सिक्स वन की x into twenty one by twenty का क्यूब, ठीक है। तो एक्स यहाँ से कितना आ जाएगा आपके पास, nine two six one into twenty into twenty one into twenty into twenty one into twenty into twenty one. तो जब आप इसे काटेंगे, ठीक है, तो आपके पास जो इसका राइट आंसर आना चाहिए, ठीक है, वो आ जाएगा आपके पास ऑप्शन डी एट थाउजेंड। क्योंकि अगर आप नाइन टू सिक्स वन को, ठीक है, इक्कीस के क्यूब से काटते हैं, ठीक है, या आप स्क्वायर, स्क्वायर से भी देख लें काट के, ठीक है, तो अभी आपके पास देखिए अगर आप इसे स्क्वायर से, स्क्वायर से काटें, देखिए नाइन टू सिक्स वन था, आपको डिवाइड करना था इक्कीस के क्यूब से। अगर मैं इसके इसके स्क्वायर से भी काटता तो आपके पास बनता है ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन को ट्वेंटी वन से डिवाइड कर देंगे तो आपका एक आ जाएगा। तो आपका जो राइट आंसर ही था ऑप्शन डी। तो होपफुली आपको ये क्वेश्चंस समझ आए हों। देखिए मेरे पास इतने संसाधन नहीं है कि मैं आपको बहुत अच्छे से चीज़ों को समझा सकूं, जितना मैं एक स्क्रीन पर लिख सकता हूं मोबाइल फ़ोन की, मैं कोशिश करता हूं कि आपको उन चीज़ों को समझा सकूं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई हो, सॉल्यूशन समझ आया, बिकॉज वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक लाइक बनता है अगर आपको अच्छा लगा है, नहीं लगा है तो आप प्लीज़ कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good time, take care.